इतिहासकार जो इकोनॉमिस्ट भी हैं, भी अब जो लिख रहे हैं, दुनिया के बड़े बड़े साहित्यकार जो देश और दुनिया के बारे में अध्ययन कर रहे हैं, वो पता कर रहे हैं, ये देश ऐसा ही था क्या? ऐसा नहीं था। ये देश कुछ और था। इस देश का 2000 3000 वर्ष का इतिहास कुछ और था। सुंदरलाल जी ने एक पुस्तक लिखी है, भारत में अंग्रेजी राज, दो खंड है, भारत सरकार ने उसका प्रकाशन किया है। लिखा है कैसा लूटा है। दादा भाई नौरोजी ने ग्रंथ लिखा तो उन्होंने लिखा कैसे इस देश को बर्बाद किया अंग्रेजों ने। धर्मपाल जी ने पुस्तक लिखी तो उन्होंने लिखा इस देश की सारी शिक्षा को कैसे नष्ट किया अंग्रेजों ने, कैसे उद्योग धंधे नष्ट किए, हमारा देश कैसा था और कैसा हो गया, कैसी शिक्षा थी, कैसी शिक्षा। दुनिया का सबसे पहला विश्वविद्यालय तक्षशिला, दुनिया के बड़े बड़े विश्वविद्यालय ओदंतपुरी, विक्रमशिला, नालंदा के विश्वविद्यालय नष्ट हो गए और देश अशिक्षित निरक्षर लोगों में बदल गया। दुनिया के अंदर ऐसी टेक्नोलॉजी वाला देश, अब जो दिल्ली में जो लौह स्तंभ है, ऐसे कई लौह स्तंभ देश में और भी है। हम लोग कल्पना तो करें, ऐसा एलॉय बनाना जिस एलॉय में रस्टिंग ना हो, एक भट्टी के अंदर इसकी इसकी मेल्टिंग करना, इसको गलाना और एक साथ इसकी कास्टिंग करना, 20 टन 40 टन भारी लोहा आज से 2000 वर्ष पूर्व दुनिया में कहां बनता, कहीं नहीं बनता था, नोवेयर इन द वर्ल्ड. वो तकनीक हमारे पास, और 1901 1895 में ऐसी स्थिति आ गई, स्वामी विवेकानंद जी ने जमशेद जी टाटा को कहा अब देश में लोहा नहीं बनता है, जमशेद जी कम से कम दो काम आप करिए, एक लोहे की कोई फैक्ट्री लगाओ जिसमें भारत फिर से लोहा बनाना शुरू करे, और दूसरा एक काम करो, विज्ञान और अध्यात्म इन दोनों का समन्वय बन जाए, ऐसा कोई संस्थान शुरू करो। जमशेद जी टाटा इंग्लैंड गए कि भाई हमको टेक्नोलॉजी मिल जाए तो हम शुरू कर दें, तो अंग्रेजों ने मजाक बना दिया, क्या भारत के लोग स्टील बनाने का सोचते हैं, तुम लोग स्टील नहीं बना सकते। जमशेद जी दुखी होकर के अमेरिका गए, वहां से बात करके भी टाटा एक आयरन फाउंड्री की स्थापना हुई। बंधुओं, भारत उस समय दुनिया में कहीं नहीं था स्टील बनाने में, ऊपर के 20-25 देशों में भी स्थान नहीं था, और आज भारत इंग्लैंड की तुलना में 10 गुना स्टील बनाता है। मैंने ये बात इसलिए कही कि भारत धीरे धीरे आजादी के बाद जो उन्नति करना शुरू किया, तेजी से उन्नति कर रहा है। अपनी लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं को बनाए रखते हुए हमारा जो जो हमारा रेट ऑफ ग्रोथ है ये कम नहीं है। अच्छा, बहुत सारे पैरामीटर्स है, बहुत सारे ऐसे क्षेत्र हैं जहां हमने दुनिया को चकाचौंध करने वाली उन्नति फिर से की है। तो एक वो काल था, वो हमको ये ध्यान में है, एक अब काल है, ये भी हमको ध्यान में, एक वो काल है जो अब, अब आने वाला है। तो पहला मार्ग तो यह है, जो भूखा देश था अब भरपेट अन्न पैदा करता है, हम सरप्लस पैदा करते हैं। वो भी देश ने दिन देखे, सन साठ का दशक, पचास का दशक, कि देश जो है बाहर से अन्न मंगाता था। हर पांच मिनट पर एक पानी का जहाज आकर के गेहूं उतारता था भारत के दरवाजे पर। बंधुओं, आज तीन करोड़ टन सरप्लस गेहूं पैदा करते हैं हम लोग। तीन करोड़ टन चावल भी हमारे पास सरप्लस है, डेढ़ करोड़ टन चीनी हमारे पास सरप्लस है, अधिक है, उपभोग के बाद है। एकदम साठ सत्तर वर्षों में जनसंख्या चार गुनी बढ़ गई। और चर्चिल कहता था कि भारत में जो बच्चे पैदा होते हैं, जो खरगोश के बच्चों की तरह पैदा होते हैं, हम कहां तक इनका पेट भरेंगे? जबकि भारत का अन्न उन्होंने द्वितीय विश्व युद्ध में दूसरे देशों में जाकर के उसका होर्डिंग कर दिया था, देश भूखों मरने लगा था उनकी गलत नीतियों के कारण से। और ऐसा भद्दा मजाक चर्चिल ने किया था। बंधुओं, आज भारत अन्न इंग्लैंड को भी भेजता है। अर्थात हमारे पास क्षमता है, वो हर क्षेत्र में, हर क्षेत्र में क्षमता है हमारे पास। और धीरे धीरे उस क्षमता का विस्फोट हो रहा है। तो पूजनीय सरसंघ चालक जी ने जो हर हर व्याख्यान में बोला है, वो यही भाव बोला है, अपने को हर समय याद में रखना है, हम कौन थे, हम क्या थे, हम क्या हो गए, आगे क्या होने वाले हैं हम लोग। जैसे मैथिली शरण गुप्त जी ने अपनी एक कविता में ये लिखा था कि हमारी दुर्दशा कैसी हो गई। भारत भारती नाम की उनकी एक पुस्तक है जो मैथिली शरण गुप्त राष्ट्र कवि हो गए, उन्होंने लिखी है। वो भारत भारती के प्रारंभ में लिखते हैं वे, हम कौन थे, क्या हो गए और क्या होंगे अभी, आओ विचारें आज मिलकर यह समस्याएं सभी। भूलोक का गौरव प्रकृति का पुण्य लीला स्थल कहाँ, फैला मनोहर गिरी हिमालय और गंगा जल कहाँ। संपूर्ण देशों से अधिक किस देश का उत्कर्ष है, उसका कि जो ऋषि भूमि है वह कौन भारतवर्ष है। यहां से सत्तर साल पहले लिखी गई कविता है। मैथिली शरण गुप्त ये बताना चाहते हैं हम कौन थे। वो हमारा जो अत्यंत वैभवशाली यशपूर्ण जो हमारा इतिहास था, याद है कि नहीं हमको? हम याद करें हम क्या हो गए, इसको देखें, और क्या होंगे अभी, हमको होना क्या है। What is our destiny now? हमारा अंतिम गंतव्य मंत है क्या है, पहुंचना कहां है।
और श्री राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ बार बार इसी बात का स्मरण करता है, हम कौन थे?